नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ffd syrup का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, ffd syrup को कैसे लेना चाहिए और ffd syrup की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि ffd syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। एफएफडी एक ब्रांड नेम है। ffd syrup के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन फेक्सोफेनाडिन होता है। फेक्सोफेनाडिन एक एंटीहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है जिसका उपयोग सर्दी, जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है। सर्दी, जुकाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, नाक का बंद होना, आंखों से पानी आना, आंख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए ffd syrup का उपयोग किया जाता है। डॉक्टर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानी त्वचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर, त्वचा पर एलर्जी होने पर और त्वचा पर रैशेस होने पर भी ffd syrup को लेने की सलाह दे सकता है। मधुमक्खी या किसी अन्य कम जहरीले जानवर के काटने की वजह से हुई त्वचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर ffd syrup को लेने की सलाह दे सकता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर बच्चों में ffd syrup की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट बच्चों में ffd syrup की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, नींद अधिक आना, गले में खराश होना, दस्त होना, कब्ज होना और उल्टी आने का मन होना आदि side effects ffd syrup की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि ffd syrup को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। ffd syrup को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर दो साल से लेकर ग्यारह साल तक के बच्चों को डॉक्टर 2.5 मिलीलीटर ffd syrup को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं या पाँच मिलीलीटर ffd syrup को दिन में एक बार भी लेने की सलाह दे सकते हैं और बारह साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलीलीटर ffd syrup को दिन में दो बार लेने की सलाह दे सकते हैं। ffd syrup की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ बच्चों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको ffd syrup को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही बच्चे को देना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि ffd syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। वैसे ज्यादातर बच्चों में ffd syrup को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है, लेकिन कुछ बच्चों को ffd syrup को लेने के बाद नींद अधिक आ सकती है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ffd syrup से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।